Hello friends, myself Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director Jaipur Doorbeen hospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर है इस नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान अपना ध्यान कैसे रखें। जब भी प्रेगनेंसी होती है तो परिवार में बड़ी खुशी का माहौल होता है, लेकिन साथ ही एक थोड़ी सी चिंता का विषय भी बन जाता है कि अब अपन कैसे डॉक्टर से मिलेंगे, क्या-क्या अपने को परहेज़ रखने पड़ेंगे, क्या हम सावधानियाँ रखनी है, ये सारी जानकारी हमें कहाँ से मिलेंगी। डेफिनेटली आपको अपने डॉक्टर को चूज़ करना होगा, किसी न किसी डॉक्टर की सलाह से ही आपको आगे सारे काम करने हैं। पूरे नौ महीने एक डॉक्टर के पास आपको जाना होता है, डॉक्टर की सलाह से ही मेडिसिन्स लेनी होती है। लेकिन इस वीडियो में हम मोटे तौर पर क्या आपको सावधानियां रखनी होती है, कैसे कैसे अपने प्रिकॉशंस रख के आप अपना प्रेगनेंसी के अंदर ध्यान रख सकते हैं, वो ही सारी चीज़ें आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। जैसे ही हमें प्रेगनेंसी के बारे में पता चलता है तो सबसे पहले हमारे दिमाग में ये चिंता उत्पन्न होती है कि अब हमें डॉक्टर्स के पास कब जाना होगा, कब मिलना होगा। कुछ लोग कहते हैं कि हमें चार हफ्ते पे जाना चाहिए, कोई कहता है तीन महीने पे जाना चाहिए, कोई कहता है कि चार महीने के बाद दिखाना चाहिए, और गांव के लोग तो कई बार नौ महीने तक ही नहीं दिखा पाते हैं। तो इस तरीके से ये सारे मिथ हैं। जैसे ही आपका प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है, यूरिनरी प्रेगनेंसी टेस्ट में दो लाइनें आपको दिखाई देती है, that means कि यू आर प्रेग्नेंट. और जैसे ही पता चलता है तुरंत आपको डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए, क्योंकि जब तक आपको प्रेगनेंसी के बारे में पता चलता है तब तक ऑलरेडी चार या पाँच हफ्ते हो चुके होते हैं और बच्चे का विकास चालू हो चुका होता है। तो उस टाइम पे बच्चे को डेवलपमेंट के लिए फोलिक एसिड की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। तो अगर फोलिक एसिड टाइम पे शुरू नहीं किया जाए तो बच्चे में दिमाग का विकास कम होगा, सिर की हड्डी का विकास नहीं हो पाता है। तो ये बहुत शुरुआती अवस्था में हमें चालू करनी होती है। आइडियली जब हम प्रेगनेंसी की प्लानिंग करते हैं तो उसके दो महीने पहले फोलिक एसिड की गोली शुरू कर देनी चाहिए। बट जनरली कई बार प्रेगनेंसीज अनप्लान्ड होती है या हमें दिमाग में ये नहीं होता कि हमें पहले से भी डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। तो एज सुन एज जब आपको पता चलता है कि you are pregnant, you have to go to the doctor and your आपको फोलिक एसिड की गोली शुरू करनी चाहिए। दूसरा इंपॉर्टेंट काम होता है कि जैसे ही प्रेगनेंसी का पता चलता है हमें थायराइड का टेस्ट ज़रूर करवाना चाहिए। सीरम टी एस एच का आ, के नाम से ये टेस्ट होता है, जो कि कट ऑफ वैल्यू 2.5 के नीचे होनी चाहिए फर्स्ट ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी के अंदर। यानी कि जैसे ही आपको प्रेगनेंसी का पता चलता है आप अपना टी एस एच का टेस्ट करवाते हैं और उसका वैल्यू 2.5 के नीचे होना चाहिए। अगर 2.5 के ऊपर है तो आपको थायराइड हार्मोन की गोली लेनी होगी, क्योंकि अगर थायराइड हार्मोन की आपके शरीर में कमी है तो बच्चे को भी थायराइड हार्मोन की कमी होगी और बच्चे का ब्रेन डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा, अबॉर्शन हो सकता है। तो ये सारी मिस कंसिक्वेंसेस से बचने के लिए आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, फोलिक एसिड शुरू करना चाहिए और थायराइड का टेस्ट ज़रूर करवा लेना चाहिए। डॉक्टर आपको आगे बता देंगे कि आपको फॉलोअप के लिए कब आना है। जब एक सोनोग्राफी भी बहुत ज़रूरी तौर पर होती है पहले ट्राइमेस्टर में, जब भी आप डॉक्टर को विजिट करती हैं, ये देखने के लिए कि बच्चा बच्चेदानी के अंदर है या बच्चेदानी के बाहर कहीं ट्यूब के अंदर तो नहीं लग गया, जिसे कि एक्टॉपिक प्रेगनेंसी कहते हैं। तो एक्टॉपिक प्रेगनेंसी को रूल आउट करने के लिए भी पहले महीने में या दूसरे महीने में सोनोग्राफी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। पहले जब आपको प्रेगनेंसी का पता लगता है कि आप सोनोग्राफी करवाएं, अपना फोलिक एसिड शुरू करें और एक थायराइड का टेस्ट ज़रूर करवा लें। अब इसके आगे हमें थोड़ी सी चिंता ये आती है कि अब हमें क्या खाएं, क्या नहीं खाएं, कितना खाएं। तो ये सारी बातें हम आपको एक अलग वीडियो में बताएंगे, जो कि आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाके देख सकती हैं और उसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा। तो डाइट की जो भी सलाह है वो आपको हमारे दूसरे वीडियो में मिल जाएगी। इस वीडियो में हम आपको एक चीज़ और बताना चाहेंगे, ये थोड़ा मिथ रहता है कि कितना वेट गेन करें, क्योंकि लोग कहते रहते हैं कि अब एक बच्चा और है पेट के अंदर तो आप बहुत सारा खाना खा लीजिए, खाते ही रहना है और कोई काम नहीं करना है। बट ये भी एक मिथ है। आपको 300 किलो कैलोरी एडिशनल लेनी होती है, यानी कि अगर आप जो भी आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट है, जितना आप खाना खा रहे हैं उसके ऊपर आपको 300 किलो कैलोरीज और खाना होता है, ताकि आप 11 से 16 किलो तक का वेट गेन कर सकें। यानी कि पूरी प्रेगनेंसी के 9 महीनों में मैक्सिमम आप 16 किलो वेट गेन कर सकती हैं। अगर आप इससे ज़्यादा वेट गेन करती हैं तो वो ओबेसिटी में काउंट होगा, फिर आपको डिलीवरी के समय भी दिक्कत होगी। इसके अलावा आपको डायबिटीज़ या हाइपरटेंशन की समस्या हो सकती है। इसलिए बहुत ज़्यादा ओवर ईटिंग नहीं करना, बहुत ज़्यादा खाना नहीं खाना, खाना खाना है लेकिन लिमिटेड खाना जितना कि आपको चाहिए। और बहुत बड़े बड़े मील्स ना खाकर छोटे छोटे मील्स लेने होते हैं कि यानी कि हम मरीज़ को जनरली ये सलाह देते हैं कि आप दो दो घंटे में कुछ ना कुछ खा लीजिए, क्योंकि जितना आप खाली पेट रहते हैं तो उतना ब्लड ग्लूकोज का लेवल नीचे आता है और बच्चे को ग्लूकोज का जाना भी कम मिल पाता है। बच्चे को ग्लूकोज अगर कम मिलेगा तो बच्चे का ग्रोथ कम होगा, इसलिए आपके ब्लड में ग्लूकोज का लेवल ठीक से बना रहे, इसके लिए आप हर दो घंटे के अंदर कुछ ना कुछ खाते रहिए। पानी अच्छे से पीते रहिए। तीन से चार लीटर पानी पीने की सलाह हर मरीज़ को दी जाती है। और प्रेगनेंसी कोई बीमारी नहीं है, इसलिए हम मरीज़ नहीं बोल सकते, she is a healthy lady, she is carrying a pregnancy. So आप सभी को प्रेगनेंसी के दौरान अपना खाने पीने का ज़रूर ध्यान रखना चाहिए। तीसरी इंपॉर्टेंट बात कि जनरली क्या होता है कि जैसे ही प्रेगनेंसी होती है तो हमको दिमाग में आता है कि हमें बेड रेस्ट तो नहीं करना है। कई डॉक्टर्स कई बार बेड रेस्ट की सलाह देते हैं, लेकिन वो स्पेशल कंडीशंस होती हैं कि जैसे किसी लेडी को बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही हो, बहुत ज़्यादा दर्द हो, उसके रिकरेंट या रिपीटेड मिसकैरिएजेस हो रखे हो, यानी पहले बहुत ज़्यादा बच्चे ख़राब हुए हों, या बच्चेदानी का मुंह खुला हो, बच्चेदानी का मुंह कमज़ोर हो, तो ऐसी कोई स्पेशल स्थिति हो तभी बेड रेस्ट की सलाह दी जाती है। आमतौर पर जो नॉर्मल हेल्दी प्रेगनेंसीज़ में है बेड रेस्ट की सलाह नहीं दी जाती और करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि अगर आप बेड रेस्ट करते हैं तो पैरों के अंदर खून का जमाव हो सकता है, जो प्रेगनेंसी में वैसे भी खून के जमने की, थक्का बनने की टेंडेंसी ज़्यादा होती है, तो थक्का बनने की बीमारी हो सकती है कि जो बहुत ज़्यादा आपको नुकसान दे सकती है, परेशानी दे सकती है। इसलिए नॉर्मल रूटीन, वॉकिंग रूटीन, काम करना, अपना ऑफिस जाना या जो भी है, आप अपना सात आठ महीने तक जब तक आपको कंफर्टेबल हो, जब तक आप कर सकती है, आपको ऐसे छुट्टी लेकर घर बैठने की ज़रूरत नहीं है। और जो घर के नॉर्मल काम है वो भी आपको करने होते हैं। ऐसा नहीं है कि आप सब काम छोड़ कर घर बैठ जाएंगी तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स, फिज़िकल प्रॉब्लम्स शुरू हो जाएंगी, जिनको कि आप नॉर्मल अपना हाउस होल्ड वर्क करके, अपना नॉर्मल एक्सरसाइज करके या अपना नॉर्मल काम करके भी आप उनको पूरा कर सकती हैं। और एक बड़ा मिथ होता है कि हमें एक्सरसाइज बिल्कुल नहीं करनी चाहिए प्रेगनेंसी में, बट ऐसा नहीं है। जो नॉर्मल एक्सरसाइजेज होती हैं, जो बहुत हैवी नहीं होती है और जो रूटीनली आप करते आए हैं प्रेगनेंसी से पहले, वो सारी एक्सरसाइजेज आप कंटिन्यू रखिए। आप वॉक कर सकती है थर्टी टू फोर्टी मिनट का, हल्की स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेज कर सकती है और कुछ एक्सरसाइजेज जो स्पेसिफिक प्रेगनेंसी में की जाती है कि आपकी पेल्विक गर्डल की मसल्स स्ट्रॉन्ग बने, आपकी बैक की मसल्स स्ट्रॉन्ग बने, वो सब आसन्स आप सीख सकती हैं और उनको परफॉर्म कर सकती है, जिससे कि आपकी बॉडी और जॉइंट्स फ्लेक्सिबल बने रहें। क्योंकि अगर आप नौ महीने तक रूटीन, अगर एक्सरसाइज का रूटीन फॉलो करती है तो आपको नॉर्मल डिलीवरी में बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। अगला क्वेश्चन हमारे प्रेग्नेंट लेडीज़ का हमसे ये रहता है कि हमें कितने घंटे सोना चाहिए, हमें कोई बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा आराम करना है क्या? तो जनरली सलाह ये रहती है कि आठ घंटा की कम से कम नींद आपको लेनी होती है दिन रात के अंदर, और दिन में अगर आपको लगता है कि आपके पास टाइम है तो आप दो घंटा दिन में भी सो सकती हैं। दो घंटा नहीं तो एक घंटा, आधा घंटा, जितना भी आपको रेस्ट का टाइम मिलता है उतना आप फॉलो कर सकती हैं। लेकिन रात की नींद एटलीस्ट आठ घंटे की कम से कम चाहिए होती है, क्योंकि जब तक आप रेस्ट नहीं करती हैं तब आप बॉडी में जो भी थकान है या जो भी आपको प्रॉब्लम्स आ रही हैं वो रिकवर नहीं हो पाती हैं। तो इसलिए प्रॉपर रेस्ट भी बॉडी को चाहिए। हम ये नहीं करें कि आपको बेड रेस्ट करना है, बट जो प्रॉपर रेस्ट होता है, जो एक नॉर्मल इंसान को, एक फिजिकल बॉडी को चाहिए होता है, वो आपको देना होता है। तो आठ घंटे से दस घंटे की नींद पर्याप्त होती है, जिसमें आप आठ घंटे रात में और दो घंटे दिन में ले सकते हैं। एक आखिरी सलाह यह रहती है कि जब भी आपको कोई भी बीमारी लगती है, कोई खुजली है, खांसी है, बुखार है या और भी किसी तरीके की बॉडी में कोई परेशानी आ जाती है, तो कोई भी मेडिसिन, कोई भी दवाई अपने डॉक्टर की सलाह के बिना ना लें, क्योंकि प्रेगनेंसी में अधिकांशतः जितनी भी मेडिसिन हैं सब सी या डी कैटेगरी की होती है। कुछ ही मेडिसिन होती हैं जो ए या बी कैटेगरी में आती है। ए या बी कैटेगरी ड्रग्स की सेफ्टी लेवल्स को बताता है जो प्रेगनेंसी में सेफ़ हैं या नहीं है। तो हमें प्रेगनेंसी में सिर्फ वो ही दवाई खानी होती है जो कि ए या बी कैटेगरी में आती है, जो प्रेगनेंसी के दौरान सेफ़ है, बच्चे को नुकसान नहीं पहुंचाती है, क्योंकि बहुत सारी दवाइयाँ ऐसी होती हैं जो बच्चे को नुकसान पहुंचा सकती हैं। तो हमें वो कोई भी गोली, कोई भी दवाई बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं लेनी होती है। तो आशा करती हूँ कि ये वीडियो आप वीडियो से आपको काफ़ी सारी जानकारियाँ मिली होंगी और आपके प्रेगनेंसी के रिलेटेड कई सारे मिथ का क्लैरिफिकेशन आपका हुआ होगा। फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन रहता है जो हम शायद इस वीडियो में जवाब ना दे पाएँ, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के हमसे सवाल ज़रूर पूछ सकती हैं। और डाइट के लिए हमने एक सेपरेट वीडियो बनाया है, क्योंकि उसमें काफ़ी सारा आ, हमें बताना होता है कि आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, बहुत सारे सारे लोग, अधिकतर लोग हमसे पूछते हैं कि प्रेगनेंसी में हमारे को डाइट चार्ट आप ज़रूर दीजिए। तो वो सारी बातें हम अगले वीडियो में आपसे करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, आगे की वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।